हेलो दोस्तों कैसे है आप आज हम लेकर आए है आपके लिए बहुती स्पेशल रेस्पी जैम जो आप फट से घर में बना लेंगे ओनले टैन मिन्ट में और आप देख सकते हो कि तक कमाल का टेक्स्चर आया हुआ है सेम वे ही कंड है वैसी ही लगड़ा है जैसे कि हमने मार्क से खरीदा है एक बार आप जरू ट्राय करके देखे और पसंद आए वीडियो तो चैनल को लाइक एन सब्सक्राइब जरू कीजिए और बैल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि में जब भी कोई नई वीडियो डालो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे देख सकते हो आप कि ने ली है करीब तिन सो ग्राम कच्चे आम अभी इसमें कट कर लगा देगे इस तरह से इसको हमने इच्छे से धो लिया था पहले दो के आगे से काटके थोड़े डाल देता हमने इसे पानी में सायर का थोड़ा से यह खराब है तो इसको हम निकाल देंगे और सभी में इस से कट लगाने से क्या होगा कि जब हम इसको लगाएंगे इसे विचल लगेगी तो जब बिल्कु पके Center चलक से उतर जाएगा कि अगराप Черफ उसबी साबुत को भी को इसे ही बूइल कर सकते हैं नहीं तो ळगा के फटाफट से आपका काम हो जाएगा अभी सब पानी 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 होना चाहिए क्योंकि यह पानी हम यूज करेंगे बाद में भी और एक इसमें हम सीटी लगाएंगे जादा लगाने की जोड़त नहीं होती है उसी में काफी सॉफ्ट हो जाएंगे अच्छे से हमारे बोईल हो चुके है अब इसको निकाल लेंगे बिल्कुल ठंडा होने देंगे वन बाई वन करके अभी काफी गरम है इसलिए हम हाथों से नहीं इस तरह से ही निकाल लेंगे सभी को आप देख सकते हैं छिलके अपने आप उतर रहे हैं यह जो हमने कट लगाया है उसका एक कमाल है और यह पानी हम भैकेगे नहीं हमारे यूज में आ जाएगा अभी सब छिलकों को उतार कर इसके अंदर जो गुदा है उसको हम स्पून की साइता से इस तरह से निकाल लेंग इनकी छिलकों का हमें कोई जोड़त रही है इसमें आप देख सकते हो फटा फट से हमारे यह छिलके उतर गए है इस ट्रिक से जब आप बनाएंगे तो फटा फट से आपका जैम तयार हो जाएगा इसमें दोस्तों जादा टाइम नहीं लगता है और टेश्टी बहुत लग इस पी है अभी इसको हमने सबको वन बाई वन करके इसी तरह से गोदे को निकाल लेना है अच्छे से सारा हमने गोदा निकाल लिया है और जो यह अंदर की इसकी जो इसके अंदर गोटली है उसको भी हम निकाल लेंगे गोटले कभी हमें इसमें कुछ जप्रयोग नहीं कर देंगे उन्हें अंदर से गुटलिया है जो इसको निकाल कर बाहर डाल देंगे क्योंकि ये विवेश्ट है हमारे लिए उपर का गुद्दा निकाल लेंगे सबी को ऐसे ही हमें निकाल लेना है बीच में जो गुटलिया है उसको भी इसी तरह से निकाल के साइड में रखते चले जाएंगे फटाफ़र से काफी सोफ्ट हो रही है तो फटा फट से आप इसे निकाल सकते हैं इसी तरह से अभी ये सारा हमारा तैयार हो गया है अभी यहां पर हम क्या करेंगे एक मैसर लेंगे और मैसर से इसको मैस कर लेंगे बिल्कुल पारिक कर लेना है हमें से अगर मैसर ना हो तो आप इसे इस पैचुला की मदद से भी द बारिक हो गया है अभी एक छलनी लेंगे यहां जिस पैन में इसको रख दिया है और यह सारा डाल कर एक स्पून से इसे दबाते हुए सारा जो गुदा है उसे अच्छे से छान लेंगे तो छलनी आप ले थोड़ा मोठी शेद वाली जैसे बैने ली हुई है और इस तरह से रगड़ते हुए हम सारा अच्छे से इसको इसके पल्प को निकाल लेंगे नीचे अच्छे से निकलता चला जाएगा इसी तरह से आप देख सकते हो कि नीचे अराम से यह निकल रहा है ध अभी थोड़ा सा जो पानी है इसमें वह भी हम इसमें ऐड़ कर लेंगे इससे यह क्या है कि यह फटा फट से हमारा गुदा निकल जाएगा इससे क्या है छानने से जो जैम हैं काफी इच्छा बनेगा इसलिए आप बनाने से पहले इससे जरूर एक बार चाने अभी थोड अब यहां पे हम ले लेंगे इस पेचुला और इसको चलाते रहेंगे, यहां पर आपको क्या गणना है कि एल्मूनियम की कड़ाई नहीं लेनी है बिल्कुल भी आम के लिए और यहां पर हम डालेंगे करीब देड़ कप चैनी, जितना हमने आम लिया है उतना ही हमें इसमें स डाल चीनी इससे कलर भी अच्छी आएगा और अच्छी इसमें सुरो तो लिए पाउडर इसमें हम इलाइची पाउडर इसे काफी अच्छा फ्लेवर आएगा और इसको चलाते रहेंगे इसको हमें तब तक चलाना है जब तक यह गाड़ा ना यह बिल्कुल स्मूत हो इसे कम से गम इसको हम 8-10 मिंट तक इसी तरह से चलाएंगे धीरे धीरे जब यह पकेगा तो बहुती बहत्रिन बनेगा आप देख सकते हो पहले से गाड़ा हो चुका है शुरू में तो आप वीच वीच में चलाते रहे लेकिन लाश्ट में आपको इसे चलाते रहना है क्यों नहीं तो वो खराब हो जाती है उसमें वो टेश्ट नहीं आएगा जो आपको चाहिए इसलिए ना तो आप एलमोनियम के कुकर को यूज करें आम के लिए और नहीं अगर आप जैम बनाने वाले हैं तो आप या तो इस्टील की कड़ाई ले या फिर ऐसे ही कोई नोश्ट क पैन ले जैसे मैंने लिया हुआ है या फिर आप लोहे की भी कड़ाई ले सकते हैं अच्छे से इसको चलाते रहेंगे आप देख सकते हो पहले से यह थी खोद रहा है इसको बीच में हमने टैस्ट भी कर ले रहा है अभी तो काफी पतला है जब बिलकुल मिक्स हो जाएगा तब तक हम इसको अच्छे से चलाते रहेंगे अभी यहां पर हमने बिलकुल भी इसको नहीं छोड़ना है दोस्तो इसी तरह से हमने इसे चलाते रहना है और इसमें अलग ही तरह का टेस्ट आता है बच्चों को जैमक्सर बच्चे भोती मज़े से खाते हैं मेरे बच्चे तो बहुत जल्दी बनवाते हैं और बहुत ही टेश्टी बनता है अभी थोड़ा साम डाल कर देख लेते हैं थोड़ देर के लिए रख देंगे इसको और यहां पर इसे चलाते रहेंगे अभी आप देख सकते हो पहले से गाड़ा हो चुका है तो करेब यह हमारा बनने की प्रोसेस में है बिल्कुल मिक्स हो गया है और कलर भी आप देख सकते हो पहले से इसका चेंज हो चुका है इसको हमने बिना फूड कलर के बनाया है अभी आप देख सकते हो यह थोड़ा सा हम ऐसे कर रहे तो फैल रहा है तो जैम अभी पूरी तरह से नहीं बना है तो थोड़ी देर और हम इसको चलाएंगे एक सूदो मिन्ट और यहाँ पर हम लेंगे अब दूसरी का प्लेट और उसमें रखेंगे अभी थिक लग रहा है तो हमारा मुझे लग रहा है कि बिल्कुल तयार हो चुका है यह जैम थोड़ा थंडा होने के बाद हम उसे चेक कर लेंगे तब तक हम इसको चलाते रहेंगे इतना ही हमें थिक कर देना है इसको जब हम इसे गिराए तो इस तरह से गिरना चाहिए क्योंकि थंडा होने के बाद बहुत ही टाइट हो जाएगा आप देख सकते हो जैसा हमने डाला है वैसे ही है तो यह जैम हो चुका है मारा पूरी तरह तयार यहां पर हम कर देंगे गैस को पंद ठंडा होने के बाद यह काफी ठीक हो जाएगा बिल्कुछ सेम जैम के का ही टेक्शर आजाएगा इसमें अभी गरम है इसलिए थोड़ा आपको पतला लग रहा है अभी आप पहले से बैटर हो गया है लेकिन थोड़ी दिर बाद यह बहुत ही अच्छा टेक्शर में आ जाएगा दोस्तों जैसे जैसे ठंडा होता चला जाएगा वैसे ही यह पहले से बहतर जैम की तरह ही ठीक हो जाएगा अभी हम थोड़ा यह गरम गरम में ही कर रहे हैं यहां पर म अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए मेरी मेहनत पसंद आए तो प्लीच प्लीच लाइक और कमेंट करना ना भूलिए वीडियो को जादे से जादे से एर कीजी ताकि सभी के पास पहुच सके बहुत ईजी और एस्पी है आप देख सकते हों कितना कंड़ार मना है और थो पर बहुत ही टेस्टी बना है खाने में इसमें बहुत ही कमाल का टेस्ट आता है अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीच प्लीच लाइक और सब्सक्राइब जरू कीजिए थे